हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए कच्चे केलों से बनने वाला बहुत ही टेस्टी ये पराठा। इस पराठे को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। के लिए लिए हैं मैंने बिल्कुल दो कच्चे केले, जिन्हें मैंने दो सीटी लगा के प्रेशर कुकर में बॉईल कर लिया था। दो सीटी में ये कच्चे केले अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं। सबसे पहले हम इनका बाहर का ये छिलका निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये कद्दूकस हो जाते हैं। आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर हाथ से मैश भी कर सकते हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए एक बारी कटा हुआ प्याज, एक टुकड़ा अदरक का कद्दूकस किया हुआ और एक सूखी लाल मिर्च। सबसे पहले हम कढ़ाई पे तेल गरम कर लेंगे। मैंने इसमें दो छोटी चम्मच तेल के डाले हैं। सबसे पहले हम इसमें आधी चम्मच जीरा डालेंगे। उसके बाद हम डालेंगे कटा हुआ प्याज और कद्दूकस किया हुआ अदरक और सूखी हुई लाल मिर्च। इसको हम हल्का हल्का भून लेंगे। हम इसे ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, हमें इसे सिर्फ दो मिनट के लिए भूनना है। दो मिनट इसे भून लेने के बाद हम इस पर डालेंगे आधी चम्मच नमक। नमक हम इसमें अपनी स्वादानुसार डाल सकते हैं। आधी चम्मच लाल मिर्च, आप इसमें बारीक हरी मिर्च काट के भी डाल सकते हैं, और आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। और हम इसको इस तरह से भून लेंगे। हमें इसमें पानी नहीं डालना है। भून लेने के बाद हम इसमें कद्दूकस किया हुआ जो हमारा केला है उसे डाल लेंगे। मैश किए हुए केले को हमें इस मसाले में अच्छे से मिक्स करना है और दो मिनट के लिए इसे इसमें अच्छे से भून लेना है। मसाले और जो हमारा ये कद्दूकस किया हुआ केला है अच्छी तरह से एक दूसरे में मिल जाना चाहिए। बस हमें इसको दो मिनट भून लेने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी। ये देखिए, मैंने इसे एक बाउल में निकाल दिया है। ये बिल्कुल अब ठंडा हो चुका है। अब हम बनाएंगे पराठा। इसके लिए मैंने सॉफ्ट सा गेहूं का आटा गूंथ लिया है और एक थोड़ा सा बड़े साइज की लोई बना ली है। इसे मैं गेहूं के आटे में बना रही हूँ, आप मैदे में भी बना सकते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोई में कोरा आटा लगा के इसकी कटोरी नुमा शेप बना लेंगे। इस तरीके से पराठा बनाने से पराठा टूटता नहीं है और काफ़ी अच्छे से बन जाता है। अब हम इसमें अच्छे से पूरा मसाला भर लेंगे। हमें इसमें ज़्यादा ज़्यादा सा भरना है जिससे ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मैंने एक लोई के अंदर लगभग तीन बड़े चम्मच ये मसाला भर लिया है और अब हम इसको किनारे से इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे जिससे ये अच्छे से लॉक हो जाए और हमारा पराठा फटे ना। अब हम इस लोई में कोरा आटा लगा के एक मोटा सा पराठा बेल लेंगे। केले का ये पराठा काफ़ी आसानी से बन जाता है और इसमें फटने का भी इसमें डर नहीं रहता।
Paratha बेल चुका है। हम इसको अपने हिसाब से पतला या मोटा बना सकते हैं। फ्राई पैन गरम करने को रखा हुआ है मैंने। अब उसमें हम ये पराठा डाल देंगे और इसको एक तरह से अच्छी तरह से सीखने देंगे। जब ये पराठा एक तरह से अच्छे से सिक जाए तो हम इसको पलट लेंगे और इसके ऊपर साइड में रिफाइंड ऑयल या फिर घी लगा सकते हैं। हमें पराठे को मीडियम आंच में सेकना है, इससे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। कच्चे केले के पराठे का टेस्ट थोड़ा थोड़ा आलू के पराठे जैसा ही लगता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, उसके साथ ही ये बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, क्योंकि इस पराठे का फटने का कोई डर नहीं रहता। ये देखिए, दूसरे साइड से भी मैंने इसमें घी लगा दिया है और अब इसको थोड़ा देर में एक दो बार पलट लूँगी और हमारा जो पराठा है वो बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। पराठा बिल्कुल बन के तैयार है। हम इसे चाय के साथ या फिर चटनी, सॉस या फिर दही के साथ किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप इस पराठे को ज़रूर ट्राई करें। आप इस पराठे के अंदर जितना ज़्यादा मसाला भरेंगे, ये उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अगर आपको मेरे ये केले की पराठे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।